फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे डिफरेंट तरीके का dhokla. आज हम बनाएँगे vegetable dhokla. तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने एक और आधा कप सूजी ले लिया है और इसमें हम डालेंगे एक और आधा कप जितना दही। सूजी मेरा मोटा वाला ही था। और अब हम इसमें डालेंगे एक कप जितना पानी। अच्छे से मिक्स करेंगे और ढक करके हम इसे 15 मिनट के लिए छोड़ देंगे। यहाँ पे हम स्टीमर की तैयारी कर लेंगे। यहाँ मैंने कढ़ाई में से स्टीम किया है। मैंने डेढ़ गिलास पानी डाला। आप अपनी कढ़ाई के अनुसार डालें, स्टैंड लगा दें, उसे ढक करके आप इसे स्टीम होने के लिए छोड़ दें। पंद्रह मिनट हो चुका है। यहाँ पे अब हम सब्जियाँ ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पे एक छोटे साइज़ के गाजर को कद्दूकस करके यूज़ किया है। टू से दो से तीन टेबल स्पून जितना धनिया पत्ता और छोटे साइज़ का मैंने शिमला मिर्च को छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके डाला है और मैंने हरी मिर्च को चॉप करके डाला है। अब इन सारी चीज़ों को बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर ज़रूरत हो फ्रेंड्स तभी आप इसमें पानी ऐड करें। तो मैंने वन टेबल स्पून जितना पानी इसमें ऐड किया है। ज़रूरत के हिसाब से आप ऐड करें। अब हो गया है बैटर, देख सकते हैं आप तैयार। तो इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और हाफ़ टेबल स्पून जितना मैंने इसमें चीनी ऐड किया है। अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम फ्रेंड्स जिसमें आपको इसे स्टीम करना है वो बर्तन ले ले। मैंने केक टिन का यूज़ किया है। अब हम इसे बहुत अच्छे से ग्रीसिंग कर देंगे ताकि ये बाहर आ सके। और लास्ट में हम बैटर में ऐड कर देंगे इनो एक पैकेट। अगर आपके पास इनो नहीं है तो वन टीस्पून जितना आप बेकिंग सोडा भी यूज़ कर सकते हैं या फिर बेकिंग पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। ये आपके ढोकले को अच्छे से फूलने में मदद करेगा। आपको सोडा, इनो ऐड करने के बाद बहुत ज़्यादा मिक्स नहीं करना है। दो से तीन बार अच्छे से मिक्स कर दें। उसके बाद मैंने केक टिन में ट्रांसफ़र कर दिया। अब हम इसे कढ़ाई में प्लेस कर देंगे और अच्छे से ढक देंगे। और मैंने यहाँ मीडियम फ्लेम में इसे थर्टी मिनट्स स्टीम किया है। या तब तक स्टीम करें जब तक आपका टूथपिक क्लियर ना निकले। तो मैंने देख लिया है, ये हमारा क्लियर है। तब मैंने गैस को बंद कर दिया, ठंडा होने के लिए हमने निकाल दिया। यहाँ छौके की तैयारी करेंगे। मैंने रिफाइंड ऑयल ले लिया है, स्लीट लगा के मैंने हरी मिर्च ले लिया है और इसमें मैंने करी पत्ता डाल दिया और इसमें मैंने सरसों डाल दिया है काला वाला और तिल हम यूज़ करेंगे सफ़ेद वाला और थोड़ा हम हींग हींग डाल देंगे इसमें। अच्छे से पका देंगे हम। ये हो चुका है तो अब हम गैस को बंद कर देंगे।
अब यहाँ पे हमारा dhokla पूरी तरीके से ठंडा हो गया। जब पूरी तरीके से ठंडा हो जाए तभी आप इसे डीमोल्ड करें, नहीं तो ये टूट सकता है। तो मैंने इसे साइड से अलग कर लिया। अब मैंने प्लेट में इसे पलट लिया है, थोड़ा मैंने टैप किया है और ये हमारा dhokla बाहर आ गया है। ये पूरी तरीके से ठंडा हो गया है। तो हमने जो छौका बनाया था वो हम इसके ऊपर अच्छे से फैला देंगे। फ्रेंड्स, ये बहुत ही इजी रेसिपी है। थोड़ा डिफरेंट तरीके से आप ढोकले को बना के सर्व कर सकते हैं। बहुत ही हेल्दी है। और अब हम अपने मनपसंद शेप में इसे कट कर लेंगे। ये खाने में बहुत ही टेस्टी होता है और हमने बहुत सारी सब्जियाँ ऐड की तो आप बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। आप इसे ट्राई कीजिए। ट्राई करते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो लाइक करें, हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर टैप करें। धन्यवाद।